अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो आप लोग। इस वीडियो में आपके साथ एक बहुत ही बड़ी अपडेट शेयर करने वाला हूँ। Qiwa में जो आ चुकी है ये आपके transfer से रिलेटेड है। Qiwa में एक नई अपडेट वज़ारत अमल की तरफ से अपडेट की गई है। ये क्या है पूरा इस वीडियो में आपके साथ बताने वाला हूँ, आपके साथ शेयर करूँगा। तो आप लोग इस वीडियो को पूरा देखो, चैनल पे नए हो लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब करो। ये आपके ही transfer के लिए और I think ये आपके लिए इजी भी हो चुका है। कुछ लोग बोलेंगे मेरे लिए तो डिफ़िकल्ट है, बट मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आप देखोगे तो ये अपडेट की वजह से आपका जो है kafala आसान हो जाएगा। ये अपडेट आपके लिए भी अच्छी है और जो भी सऊदी जहाँ भी आप kafala लेना चाहते हो कंपनी मुसस्से, उसके लिए भी ये अच्छी ही अपडेट है। तो चलो ये अपडेट क्या है वो मैं आपको पूरा बताता हूँ। देखो यहाँ पे पहले क्या होता था कि जब आप transfer लेते थे तो transfer लेने के बाद कंपनी को पता चलता था कि इस बंदे का तो Iqama इतना दिन से एक्सपायर चल रहा है, इसका जो है वर्क परमिट बहुत दिनों से एक्सपायर है, इसके ऊपर बहुत सारा फ़ाइन है, या फिर किसी भी तरह का आपके पास फ़ाइन होता था, रुखसत अमल का फ़ाइन, कोई भी आपका जो है यहाँ पे मतलूब होते थे आप किसी तरह के। तो ये सारी चीज़ें जो थी पहले क्या होता था, ये kafeel कंपनी को जो है जब आप transfer ले लेते थे उसके बाद जो है उसे पता चलती थी और ऐसे कंडीशन में उसके पास कोई और ऑप्शन नहीं होता था। या तो वो आपको बोलता था कि ये सारे फ़ाइन आप जो है पे करो, ये Iqama की फ़ी जो है इतने दिन से आपकी एक्सपायर है तो ये आप दो, वरना आपको फोर्सफुली वो बोलता था I think कि आप दो, क्योंकि आप नहीं दोगे तो फिर वो आपका सैलरी में से काट लेगा, ऐसा होता था। तो अभी जो है यहाँ पे इसी के रिगार्डिंग बहुत ही एक अच्छी अपडेट आ चुकी है। जो भी आपके ऊपर कितना kafala हुआ है आपका ये भी वहाँ पे पता चलेगा जब आप transfer लोगे। तो यहाँ पे क्या अपडेट है मैं आपको पहले अपडेट पूरा सुना देता हूँ और उसके बाद आपको बताता हूँ कि ये अपडेट से आपका क्या फ़ायदा होने वाला है। Can identify in advance the possibility of path of transferring service before submitting a service transfer request through Qiwa platform where it can verify whether or not there is notice period of worker and whether the approval of current employer is required to transfer service or not. No in additional uh, addition of knowing any late fee work permit, it in, it indicate that the worker transfer path may change if the if the status change before the request. देखो यहाँ पे ये भी बोला गया कि आपका वर्क परमिट आएगा या नहीं, वो मतलब कि नोटिस पीरियड आएगा या नहीं, करंट कंपनी के approval की ज़रूरत पड़ेगी या नहीं, और आपके ऊपर कोई फ़ाइन वाइन है या नहीं, आपका कितना kafala हुआ है, ये सारी चीज़ें पता चलेगी, आपका कितना दिन से Iqama expire है। तो ये अब बहुत ही अच्छा हो जाएगा आप लोग के लिए भी और जो कंपनी में आप transfer ले रहे हो उसके लिए भी, कि वो आपको बाद में परेशान नहीं कर सकती कि आपको ये पैसा देना और ये देना है, क्योंकि आपने पहले ही उसको बता दिया भाई मेरा इतने दिन से, वहाँ पे पता चल जाएगा कि Iqama expire आपके ऊपर कोई मतलूब है या नहीं, आपका Iqama आगे बन सकता है कि नहीं, सब कुछ वहाँ पे ए टू जेड इन्फॉर्मेशन आपसे रिलेटेड पता चल जाएगी जब भी आप ट्रांसफ़र के लिए अप्लाई करोगे। और ये भी पता चल जाएगा करेंट कंपनी के approval की ज़रूरत होगी या नहीं, नोटिस पीरियड आएगा या नहीं, सब कुछ मैंने ऑलरेडी पहले भी बताया था। बट यहाँ पे जो है अपडेट वजारत अमल की तरफ से Qiwa में कर दी गई है, तो इसलिए मैंने सोचा आप लोगों को अच्छे से, क्योंकि आपको पता है भाई ये चैनल पे आपको हर तरह की अपडेट मिलती रहती है, कोई भी अपडेट आती है तो आपको मैं ज़रूर उसको अपने लफ्ज़ों में अपने तरीके से एक्सप्लेन करके आपको बता देता हूँ कि हाँ भाई ऐसी ऐसी अपडेट आ चुकी है। इसलिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर रखा करो। वीडियो को अब तक लाइक नहीं किया तो लाइक कर ही दो, क्योंकि इस तरह की तो वीडियो आती रहती है, आपको पता ही है। 90% लोग आप लोग जो वीडियो देख के चले जाते हो, पता नहीं आपको क्या ही दिक्कत है। अगर सब्सक्राइब कर दोगे तो कोई दिक्कत है, एक बार सब्सक्राइब तो करके रखो। वीडियो देखते हो चले जाते हो, सब्सक्राइब करो यार, कितने बार बोलूं। चलो इस वीडियो में इतना ही। आप लोगों का कोई भी सवाल हो किसी तरह का ट्रांसफ़र से रिलेटेड, मैंने हर तरह की वीडियो बना दी है। Iqama expire, work permit expire, छुट्टी, kafala, घर कैसे जाए, फंस गए हैं, तो ऐसा कोई भी I think topic नहीं है जिसके ऊपर मैंने वीडियो नहीं बनाई है, सबके ऊपर बना दी है। बट फिर भी आप लोगों का बहुत सारा सवाल आता है, आप लोग सवाल करो, मैं बोलता हूँ भाई आप लोग का जवाब ही देने के लिए मैं बैठा हूँ। ऐसा नहीं है कि आप लोग को कोई नहीं बताएगा तो फिर कौन बताएगा, मैं हूँ ना, इसलिए आप लोग का सारे सवाल का जवाब देने के लिए। चलो thank you for watching, see you in next video.